नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी दोस्तों। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे उसके लिए काफ़ी सवाल आए थे कि जन्माष्टमी का शुभ अवसर आने वाला है और जो है मैंने लड्डू गोपाल के लिए एक सेवा का वीडियो बनाया था, तो उस पर काफ़ी सवाल आए थे कि महिलाएं, मेरी बहनें जो हैं मासिक धर्म या पीरियड्स के समय पर जो है laddu gopal की सेवा किस प्रकार से करें और जो है जन्माष्टमी के समय पर अगर हम मासिक धर्म या पीरियड्स के टाइम पर होते हैं तो उस समय पर हमें व्रत करना चाहिए या पूजा पाठ के जो नियम होंगे वो किस प्रकार के होंगे। सबसे पहले मैं आप सभी को ये बता देती हूँ कि जो लोग ये सोचते हैं कि मासिक धर्म या पीरियड्स के समय पर महिलाएँ जो हैं अशुद्ध हो जाती हैं, वो बिल्कुल गलत होता है। अशुद्ध नहीं होती हैं। आप अगर मेरे पिछले वीडियो को फॉलो कर रहे होंगे तो आप सभी जानते होंगे कि मैंने कई बार आपको बताया है कि ब्रह्मांड में सभी चीज़ें जो हैं एनर्जीज़ के साथ चलती हैं। मनुष्य का जो ऑरा होता है या कुछ लोगों को जो मेडिटेशन की जानकारी होगी उन्हें सभी को पता होगा कि सभी मनुष्यों का अपना एक ऑरा होता है। कुछ लोगों का ऑरा जो होता है बहुत कमज़ोर होता है तो उन्हें नज़र बहुत जल्दी लग जाती है, वो शारीरिक पीड़ा से ग्रस्त हो जाते हैं, ऊपरी बाधाएँ उन्हें जो है लग जाती हैं। सेम उसी प्रकार का होता है जब मासिक धर्म में महिलाएँ होती हैं, क्योंकि महिलाएँ जो होती हैं शक्ति का स्वरूप मानी जाती हैं। महिलाओं का ऑरा जो होता है पुरुषों के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होता है। महिलाओं की थर्ड आई जो है वो भी बहुत जल्दी एक्टिव हो जाती है मेडिटेशन के द्वारा। आप देखेंगे पुरुष जो होते हैं वो काफ़ी उन्हें मेडिटेशन करना होता है, जो चक्र होते हैं उनके, उन्हें जागृत करने में महिलाओं के मुकाबले समय ज़्यादा लगता है। महिलाएँ जो होती हैं जन्म के साथ ही जो है उन्हें कुछ पावर्स ज़रूर मिलती हैं। आप भले फील करके देख लें, आपकी जो मम्मी होगी या दादी होगी या कोई बुज़ुर्ग महिला होगी, आप कई बार फील करेंगे कि कुछ अगर आप पे संकट आने वाला होता है तो उनकी जो भनक होती है या उनके जो सेंस होते हैं वो उन्हें पहले ही बता देते हैं। सेम उसी प्रकार से होता है। तो महिलाएँ जब पीरियड्स के समय पे होती हैं या मासिक धर्म के समय पर होती हैं तो उस समय पर जो उनके ऑरा होता है या जो उनका आभा मंडल होता है या आप ये कह सकते हैं उनकी जो एनर्जीज होती है बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे आ जाती है। तो ये वो समय होता है, इस समय पर अगर कई लोगों ने गौर किया होगा तो हम जब कभी किसी पौधे में भी पानी देते हैं तो कुछ दिनों बाद जो है वो पौधा सूख जाता है। इसीलिए तीन दिन या चार दिन का गैप जो है किसी भी जो प्राकृतिक चीज़ होती है या जिनके अंदर प्राण होता है उनके संपर्क में आने से उन्हें मना किया जाता है। मना इसलिए नहीं किया जाता है क्योंकि आ, कई लोग समझते हैं कि ये अशुद्धि के कारण उन्हें मना किया जाता है, ऐसा नहीं है। इसीलिए मना किया जाता है जो पुराने, अगर आप भविष्य पुराण या मनुस्मृति जो पुराण है उसे सुनेंगे या पढ़ेंगे तो आपको जो है सभी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि क्यों हमारे जो पूर्वज या जो हमारे पुराने जिन्होंने वेद लिखे हैं, उन्होंने ऐसा कहा है, क्योंकि महिलाएँ जो हैं अगर इस समय पर किसी भी चीज़ के संपर्क में आती हैं तो उनकी जो नेगेटिविटी है वो बहुत जल्दी गेन कर लेती हैं। इसीलिए इस समय पर महिलाएँ जो हैं पीड़ा के कारण भी दर्द में रहती हैं, परंतु अगर आप देखेंगे तो महिलाएँ इस समय पर चिड़चिड़ी काफ़ी हो जाती हैं। उनके घर वाले कहते हैं कि आपको जो है ऐसी जगहों पे नहीं जानी चाहिए जो काफ़ी सुनसान हो, रात के समय पर नहीं जाना चाहिए, बाल नहीं खोलने चाहिए या अत्यधिक परफ्यूम का जो है प्रयोग हमें नहीं करना चाहिए। ये सब अंधविश्वास नहीं है। अगर कुछ महिलाएँ या कोई भी इसे अंधविश्वास समझता है तो वो खुद जो है ये कार्य करके देख ले। इस समय पर मासिक धर्म या पीरियड्स के समय पर वो सुनसान जगह पर जाए, बाल खोल ले या परफ्यूम लगाकर जो है घूम कर इसे जो है अपने आप इस चीज़ को फील कर सकता है। अब बात करते हैं कि लड्डू गोपाल की पूजा का जो नियम होता है। देखिए, लड्डू गोपाल की सेवा आपने किस प्रकार से ली है उस पर डिपेंड करती है। जन्माष्टमी के अवसर पर अगर आप लड्डू गोपाल को अपने पुत्र के रूप में अपनाते हैं, कई लोग उन्हें गुरु के रूप में अपनाते हैं, कई लोग उन्हें जो है साथी के रूप में अपनाते हैं, कई लोग जो है उनसे प्रेम करते हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर आपने उन्हें पुत्र के रूप में उनकी सेवा ली है तो तीन दिन का गैप मैं फिर भी कहूँगी। अगर आपने उन्हें गुरु की सेवा, आपने गुरु की सेवा ली है तो कम से कम पाँच दिन का गैप और उनके मंदिर में जाने के लिए सात दिन का गैप आपको अवश्य रखना चाहिए। अगर आप उन्हें अपने प्रेमी के रूप में या अगर आप अपने साथी के रूप में उन्हें अपनाते हैं तो आप दो से तीन दिन का गैप जो है फिर भी अपनाएं। अब ऐसा इसलिए माना जाता है क्योंकि मंदिर की जो एनर्जीज़ होती हैं वो जब हम ऐसे अशुद्धि के समय पर होते हैं या हम महिलाएं जो मासिक धर्म में होती हैं, पीरियड्स के समय पर होती हैं, जब वो मंदिर में प्रवेश करती हैं तो वो उस जगह के ऑरा में कहीं ना कहीं जो है नेगेटिव एनर्जी का संचार बढ़ा देती हैं। तो इसीलिए कहा जाता है क्योंकि जो बाकी लोग मंदिर के दर्शन के लिए आते हैं, वह पूजा पाठ करने आते हैं, भगवान के दर्शन के लिए आते हैं, अपनी मनोकामनाओं को लेकर आते हैं, कई लोग जो है व्रतधारी होते हैं। तो ऐसे समय पर अगर आप ये कार्य करते हैं तो उसका जितना भी फल होता है या जितने भी आ, उसके दूषित फल होते हैं वो उन सभी की जितने भी आ, कर्म होंगे वो आपको लग जाएंगे। आप सिर्फ इस चीज़ को ऐसे सिंपल तरीके से देखें कि आप जो है उन सभी चीज़ों को अपनी ओर आकर्षित करेंगी जो कि नेगेटिविटी आपकी ओर आनी नहीं चाहिए। तो इसीलिए जो पुराने ज़माने में हमारी माताएं हमें कहती थी कि हमें जो है कम से कम सात दिन नहीं बाहर जाना चाहिए या हमें कोई कार्य नहीं करना चाहिए क्योंकि हम किसी नेगेटिव एनर्जी के कांटेक्ट में ना आ जाएं। तो अब आगे बात करेंगे कि हम जब पूजा पाठ करेंगे, अगर आपने लड्डू गोपाल को अपने बेटे के रूप में लिया है, जैसे मैंने कहा तीन दिन का गैप, अगर आपके घर में कोई बुज़ुर्ग हैं, आपके पति अगर आपकी मदद कर देते हैं या आपके बच्चे अगर आपकी मदद कर देते हैं तो बहुत अच्छा है। जहाँ तक बात है, अगर आपके घर में अब कोई नहीं है, जैसे पति सुबह वर्किंग है या मदद नहीं कर पाते हैं किन्हीं वजहों से, बच्चे अभी छोटे हैं और आप अकेली हैं, तो इस समय पर सिर्फ इतना कहें कि क्योंकि हस्बैंड जो है मॉर्निंग नहाकर ही ऑफिस जाते होंगे, पूजा पाठ करते होंगे, तो केवल जो है गंगा जल का छींटा जो है लड्डू गोपाल पर डलवा कर कपड़े चेंज करवा दें और उसके बाद जो है आप सूखा नाश्ता, जैसे जब तक आपके हस्बैंड नहीं आते हैं तब तक के लिए, क्योंकि लड्डू गोपाल को थोड़ा-थोड़ा ही नाश्ता लगता है, सूखे नाश्ते में जैसे मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था, आप बिस्किट्स ले सकते हैं, चॉकलेट्स ले सकते हैं, पॉपकॉर्न ले सकते हैं, या जो नमकीन होता है वो ले सकते हैं, माखन रख सकते हैं, दूध का एक ग्लास रख सकते हैं, दही रख सकते हैं। आप अगर उस समय पर मैं ये कहूँगी भोजन ना बनाएं उनके लिए, आप सूखा नाश्ता बाज़ार से ख़रीद के लाएँ और वही सब प्रेम जो है उन्हें भेंट करें। अब अगर बच्चे मदद कर देते हैं तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि हम जैसा अपने बच्चों को शुरू से सिखाएंगे हमारे घर के बच्चे वही चीज़ें करते हैं। तो आप बच्चों की सहायता ले सकते हैं लड्डू गोपाल की सेवा करने में। पूजा पाठ जो है, जैसे कल जन्माष्टमी है, आप अगर जन्माष्टमी का व्रत रखते हैं तो व्रत आप बिल्कुल रख सकते हैं, परंतु मैं ये कहूँगी जहाँ पर पूजा हो रही हो थोड़ा सा वहाँ का गैप रखें, वहाँ पर ना जाएं। आप भजन सुन सकती हैं, शामिल होने के लिए थोड़ी सी दूरी बनाकर रखें ताकि जो दूसरे व्रतधारी हैं या जो दूसरे लोग पूजा माताएं कर रही हैं उनसे आप जो है थोड़ी सी दूरी बनाकर रखें। अब अगर आप जैसे इस समय पर मंदिर ना जाएं, आप घर पर ही पूजा करें, आप जो है मंत्र सुन सकती हैं, आप घर पर मंत्र चला दें, आप कृष्ण जी के मंत्र सुन सकती हैं, परंतु मुख से उनका वर्णन ना करें। इतना सा आप जो है नियम का पालन करें। सेम नियम किसी भी पूजा पाठ के लिए माने जाते हैं। जैसे जो साप्ताहिक हमारे व्रत होते हैं हम उन्हें नहीं करते हैं मासिक धर्म के दौरान, परंतु जो साल के बहुत महत्वपूर्ण व्रत होते हैं, जैसे हरतालिका तीज हुआ, तीज होती है, गणेश जी के व्रत होते हैं, सावन के सोमवार होते हैं जो साल में केवल एक बार आते हैं, या करवा चौथ का व्रत होता है, तो इस समय पर मासिक धर्म के समय पर पूजा पाठ कैसे करेंगे? आप व्रत रख लेंगी और शाम को जो कथा सुनने आप मंदिर में जाती हैं या कथा करती हैं वो नहीं करेंगी। अब इसका इसका जो उपाय रहेगा, जैसे इसे तोड़ कहा जाता है एक तरीके से, पुरान हम सभी करते हैं, मतलब पुराने ज़माने में आपने सुना ही होगा। तो कैसे करेंगे आप? अगर आप कर सकती हैं तो महीने में शुभ दिन देख के, जैसे आपने सोमवार का कोई व्रत किया है, जैसे आपने भगवान शंकर का कोई साल भर का एक व्रत आ रहा है जो आपके लिए करना बहुत ज़रूरी है, हरतालिका तीज, आपने व्रत कर लिया पूरा दिन, आप कथा नहीं करेंगी, पूजा नहीं करेंगी। फिर आप जब आ, सात दिन हो जाएंगे आपके, तो दूसरे सोमवार के दिन शुद्ध समय देखकर, शुभ समय देखकर आप फिर से व्रत रखेंगी और वही पूजा पाठ नियम जो है अपने ही घर पर आप कर लेंगी, तो उस फल, उस जो व्रत का फल है आपको पूरा पूरा मिल जाएगा, किसी भी बिना नुकसान के। ये जो उपाय है आप किसी भी व्रत के लिए कर सकती हैं। आप बड़े बुजुर्गों से भी इसके बारे में सुन सकती हैं, उन्हें भी पता है कि जब हम साल भर का कोई विशेष व्रत होता है जब हम नहीं कर पाते, जैसे जन्माष्टमी का व्रत आपने कल करा, आप पूरा व्रत रख लेंगी पर पूजा पाठ नहीं करेंगी। अब आप चाहती हैं कि इसका फल पूरा आपको प्राप्त हो तो आप मन ही मन कृष्ण जी के सामने कह देंगी और उसके बाद आप महीने भर के अंदर शुद्ध शुभ दिन देखकर आप जो है सेम कृष्ण जी का व्रत शुक्रवार वाले दिन रख लीजिए और सुबह से लेकर शाम तक के जो पूजा पाठ नियम होते हैं वो कर लीजिए। जैसे आप जन्माष्टमी में पूजा पाठ करती हैं वैसे ही सेम कीजिए, पूरा का पूरा फल जन्माष्टमी के फल जो व्रत का है आपको प्राप्त हो जाएगा। इसके अलावा अगर कोई दिक्कत आती है, जैसे घर में पूजा पाठ के लिए कोई नहीं है, तो आप गंगा जल, जब आपको लगता है कि समय आने वाला है, क्योंकि माताओं को पहले से ही पता लग जाता है, तो आप थोड़ी सी कटोरी में गंगा जल भर के कान्हा जी के सामने रख दीजिए। आप जो है तुलसी जी रख दीजिए और थोड़ा सा छिड़काव उनके आगे कर दीजिए। तीन दिन तक कोई बात नहीं है, अगर वो वही वस्त्र पहन के रखते हैं तो आप मन ही मन कह दीजिए कि हमारे घर में पूजा पाठ करने के लिए इस समय कोई नहीं मौजूद है या कोई नहीं कर सकता है, केवल मैं ही आपकी जो है सेवा करती हूँ, तो कृपया अगर कोई भी मुझसे भूल चूक होती है तो मुझे क्षमा करें और मेरी इस पूजा में की गई जाने अनजाने कोई भी भूल चूक हो तो मुझे क्षमा करके मेरी इस पूजा को दिल से स्वीकार करें। अब भोजन जब रखना है तो छोटे बच्चे के हाथ से आप रखवा दीजिए या आप पति के हाथ से रखवा दीजिए। भोजन रखना तो कोई भी ये कार्य तो आपका कोई भी चलते फिरते कर देगा। तो आपका ये जो उपाय है या ये जो सेवा है ये भी आपको उतना ही फल प्रदान करेगी जितनी आप नॉर्मल डेज में पूजा करती हैं। अब चार दिन बाद सिर धोकर या पाँच दिन बाद, वैसे कान्हा जी की पूजा में तीन दिन के बाद पूजा कर सकते हैं, उनमें ज़्यादा विशेष नियम नहीं होते हैं। मथुरा में भी सेम यही नियम चलते हैं कि हम तीन दिन के बाद जो है पूजा कर लेते हैं। तो अब अगर आप पूजा करते हैं तो आप क्या करेंगे, चौथे दिन थोड़ा सा गंगा जल, जैसे आप क्लियर हो जाए, पूरी आप क्लियर हो जाए इस बात का ध्यान रखें, या सात दिन का गैप ले लें, आप थोड़ा सा गंगा जल तुलसी जी की सहायता से अपने ऊपर छिड़कें और उसके बाद जो भी आप पूजा नियम करती हैं वो करें और उस दिन अपने हाथ से खीर का भोग या हलवे का भोग या मीठा कुछ भी बनाकर उन्हें भोग अर्पित कर दें। तो आपकी पूजा पाठ जो है नियम के अनुसार चलती रहेगी। तो आशा है मेरी बहनों को ये आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा। ये वीडियो आप सभी के सवालों पर मैंने बनाया है और आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। माता रानी आप सभी का जीवन बहुत ही ज़्यादा सुखमय बना, आप सभी को बहुत सी खुशियाँ दे। जय माता दी दोस्तों।